साथियों, सुप्रभात। मैं Dr. Suresh Pandey और साइकिलिंग के साथ सकारात्मक चर्चा में आज हम चर्चा करेंगे हैप्पीनेस केमिकल्स के बारे में। साथियों, हमारे मस्तिष्क में चार प्रकार के हैप्पीनेस केमिकल्स, हैप्पीनेस हार्मोन्स होते हैं, जिन्हें डोज के माध्यम से याद रखा जा सकता है। साथियों, डोज यानी कि D for dopamine, O for oxytocin, S for serotonin and E for endorphin. साथियों, डोपामीन यानी कि reward chemical, the reward hormone. जब हम किसी पेंडिंग कार्य को पूरा करते हैं और पेंडिंग कार्य को पूरा करने में जो हमें खुशी होती है तो उससे डोपामीन रिलीज होता है। और जब हम अपना मनपसंद खाना खाते हैं तो डोपामीन रिलीज होता है। डोपामीन यानी कि the reward chemical, the reward happiness hormone. दूसरा है OXYTOCIN. साथियों, OXYTOCIN को लव हार्मोन कहा जाता है। Socializing करने से जब कोई माँ अपने बच्चे को गोद में उठाती है और छोटे बच्चों को हम खिलाते हैं तो जो हैप्पीनेस हार्मोन रिलीज होता है वो OXYTOCIN कहलाता है। तीसरा है SEROTONIN. SEROTONIN यानी कि दी मूड स्टेबलाइजर। साथियों, प्रकृति के सानिध्य में जब हम Exercise करते हैं, जब हम सूर्य के सानिध्य में, सूर्य की किरणों के बीच सुबह उठकर Exercise के लिए जाते हैं, तो जो हार्मोन हमारे ब्रेन से रिलीज होता है वो SEROTONIN होता है। SEROTONIN यानी कि मूड स्टेबलाइजर। चौथा हैप्पीनेस हार्मोन है ENDORPHIN. ENDORPHIN यानी कि द नेचुरल पेन किलर। साथियों, ENDORPHIN हंसने से, Exercise करने से रिलीज होता है। साथियों, जीवन में खुश रहने के लिए आइए हम उन सब आदतों का पालन करें जो हैप्पीनेस हार्मोन की डोज देने में सक्षम है। और ये आदतें हैं सुबह जल्दी उठकर Exercise करना, music सुनना, Socializing यानी कि सामाजिक फंक्शंस में भाग लेना, हंसना और music सुनना। साथियों, आइए हम जीवन में optimum dose of happiness hormone के माध्यम से, हैप्पीनेस केमिकल के माध्यम से खुशियां बांटते चलें और खुशनुमा जिंदगी को जीते हुए दूसरों को भी खुश होने के लिए प्रेरित करते रहें। धन्यवाद, नमस्कार। Dr. Suresh Pandey, सूर्य चिकित्सालय, Kota.